हेलो दोस्तों मैं हूँ विशाल और आप देख रहे हैं मेरा चैनल लाइफ इस फिल्म में आज मैं आपको 1965 में आई फिल्म गुमनाम और रामसिस की फिल्म महल के बारे में बताऊँगा जो 1945 में आई एक इंग्लिश फिल्म की कॉपी है गुमनाम फिल्म की स्टोरी इंग्लिश फिल्म से थोड़ी अलग लिखी गई है लेकिन रामसिस की फिल्म महल बहुत हद तक इंग्लिश फिल्म से सेम है तो आईए देखते हैं तीनों फिल्मों के मिलते जिलते शॉट्स गुम्राम फिल्म में एक हवाई जहाद से लोगों को टापो पर लाया जाता है जबकि महल फिल्म में औरिजनल इंग्लिश फिल्म की तरह नाउ से लोगों को लाया जाता है इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है एक डायरी है उन मुसाफरों के नाम जो अपने जिन्दगी के आफरी मंदल पर आप पहुंचे हैं आप सब खुनी हैं और यहां आप सब को आपके गुनाहों के सजा देने के लिए बुलाया गया है बारी बारी आप सब की मौत मैं बी के वर्मा बोल रहा हूं मैंने ही तुम लोगों को इस महल में बुलाया है कोई प्रताब सिंग की वसियत मैं लिखूंगा आप लोगों के खुन से लिखूंगा मैं एक एक करके तुम लोगों को मार डालूंगा भराम साथे, तु ही बी के वर्मा है महल फिल्म में पहला खुन इंग्लिश फिल्म की तरह ही शराब में जहर मिला के दिया जाता है लेकिन गुमनाम फिल्म में ऐसा कुछ नहीं है इंग्लिश फिल्म में जब भी कोई मरता है एक मूर्ती टुटियों भी मिलती है मैं फिल्म में किसी के मरने पर फोटो पर हार चड़ा मिलता है लेकिन गुमनाम फिल्म में ऐसा कुछ नहीं है झाहको किसा शीड इसा यह तो कि यूगाने इसका विश्की मारा है इसका विश्की में किसीने भी तो जय डाला यह जा ह्या है जाहस्ट प्लाइन जरुँक उस्ट प्रण ड़ेकर वत्ती को नी की नन इसी मैल में है और वह हम लोगों में से ही एक है कुछ समझ नहीं आता कि होनी तक पहुंचा कैसे जाया है कैमल मांन, कैसा है टोम आफथ तक तो अपन जिंद है सची वाट करता है « अब्रट टोडी देल पैल कि यार्ण करता है» The idea was to keep us in fear of each other and find the murderer. Now we can tell each other the truth, the entire truth. Where's the judge? Don't think I can't see you. He has been shot through the head. . The bloody hell was dead. . My death was only to keep us in the scars of others. I've just said to the doctor that we have only one path to reach the end. One path. I will take a message to you. I will tell you that I will die. और मैं अपनी मौत के बाद चुपके इस असली खुनी की तलाश करूँगा उसके बाद सबसे पहले मैंने उसे ही खत्म कर दिया अबर अवतार से लेकिन तुम तो मर चुके थे जब डॉक्टर दस्तूर हमसे आखरी बार मिले अपन कुछ करेगा अब है ना सब लोगों के सामने यह बोल देना की जुम्बन मर गया इसके बाद मेरे लिए बहुत ही आसान था एक एक का सफाया करना I needed a respectable fool and naturally I selected a man whose fear of death might make him extremely cooperative I must appear to be the next victim we came back Now I was assumed to be dead chilled by that gun I had and which he found later on the staff I was waiting for me on the beach and worrying about the success of our plan A few minutes later he had nothing more to worry about I choose to leave this wicked world with a proud record of good deeds And now my work is done इस वीडियो को शेर करें और देखते रही है अपना फिवरेट चैनल लाइफ इस फिल्मी हमारा चैनल लाइफ इस फिल्मी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें उनल लाइब करें झाल